एश और दुनिया की हर ख़बर से जुड़े रहने के लिए वारतालाब टीवी को अभी सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दमाना ना भुलें अब हर ख़बर आपके फोल्ड पर नमस्कार वारतालाब टीवी में आपका स्वागत है ख़बर उत्तर प्रदेश के गाजीपूर जनपत से है कोटेदार पर लगा अनाज कम तौलने का आरोप जखनिया अंतरगत भुलकुडा ग्राम सभा में कोटेदार के द्वारा घतवली के मामले में दुकान ट्रांसफर करके भुलकुडा गाउं में ही रामाधार कोटेदार के यहां कर दी गई मामला यह था कि रमेश कोटेदार ने साल में कई बार रासन ना देने का अरोप लगा था इसको लेकर दुकान ट्रांसफर कर दी गई थी लेकिन जिसके यहां दुकान गई थी उसके उपर भी यह अरोप लगाया जा रहा है कि 5 यूनिट के उपर 12 किलो अनाज रासन दिया जा रहा है जब कोटेदार से पूछा गया तो उसने जवाब दिया कि पिछले कोटेदार काफी अनाज को बेच दिया है इसलिए जनता को कम रासन दिया जा रहा है जब यह मामला सप्लाई इस्पेक्टर पवन गुपता से पूछा गया तो पवन गुपता ने बताया कि यह तवली में सप्लाई इस्पेक्टर से लेकर कोटेदार वह उपर के अधिकारी आपस में मिले हुए हैं, जनता का सोसड कर रहे हैं, आईए हम मिलते हैं उन ग्रामिनों से जो लोगों ने आरोप लगाया है। तो कितना भी मिला है, अभी यह आपके सामने, देख लिए कितना किलो होगा, इनका अनाज कितना होगा, कुछ अंदाजा बताएं, बारा किलो है, दस किलो होगा, बारा किलो, यह क्यों कम मिला है, कुछ पता है आप लोको, पांच किलो कटेगा, कहां से क्यों कटेगा, पुछ 28 कुंटकी मिलला है टतक्द यू रासन मिला है उसी में सारे लोगों को बात रहे हैं यह महिना का कष्ट मु क्षान लगवाए चैक्र लेदों कि तो रासन एक möglich जनता को चाहिए उसने मतलब लासन को जो जनता को चाहिया उसा एक सिरी सिवात ही होती है ऊसा चाब नैं... अगले बार भी कटके मिला है तो बार मेंने का बेचता था एक महने का देता इसके लिए कभी आप लोग कहे तो यह फोन किये है वहाँ ठीक है इस प्रक्रिकारी को में फोन करता हूं कभी कभी मतलब एक मैंने का प्राष्ण अब क्या नाम है आपका भी आपका अच्छाओ घ्राम सभा कौन सब पढ़ेगा आपका बोड़कुणा पता है अच्छा इस समय जो राषं कमा रहा है क्या सभी कमा रहा है क्या सबकारा सब्सक्राइब आप तो यह गरबरी कहां से हु है अच्छा अगली बार नहीं मिला रास्ण आपको पांच यूनित पर आठ कीलो पिंद्ध किलो इस महीने मिला अगले मैंने मैंने मिला था अच्छा अच्छा